हेलो दोस्तों, मैं गीता गोयल Bagdi kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मकर संक्रांति की ऐसी मज़ेदार रेसिपी जिसका स्वाद आप भूल ही नहीं पाओगे, इतनी ज़्यादा ये स्वादिष्ट रेसिपी बनेगी। तो आप सभी को मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामनाएँ। तो आज जो हम लड्डू बनाएंगे ना दोस्तों, एकदम मक्खन जैसे मुलायम बनेंगे, मुंह में रखते ही बस घुल जाएंगे और इतने ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे। इन्हें आप दो महीने तक भी खाओगे ना तो शुरू से लेके आखिरी तक का लड्डू भी आपका एकदम सॉफ्ट ही रहेगा। तो चलिए रेसिपी को पूरा देखना और बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, और आज की रेसिपी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे एक कटोरी जितने लेंगे सफ़ेद वाले तिल। तो मेज़रमेंट के लिए आप कोई घर की कप कटोरी ज़रूर से सेट करें तो आपकी रेसिपी एकदम परफेक्ट बनेगी। आधी कटोरी जितने हम यहाँ पे मूंगफली लेंगे और दो कटोरी भर के हम यहाँ पे लेंगे मुरमुरे। तो आज जो हम चार चीज़ें इस्तेमाल करेंगे तो वो हम अक्सर मकर संक्रांति पे इस्तेमाल करते हैं। तो मकर संक्रांति की खास ये चार चीज़ें इस्तेमाल करके हम खास वाले लड्डू बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने दो कटोरी जितना लिया है गुड़, तो गुड़ को मैंने क्रश कर लिया है, तो आपको कूट के या फिर कद्दूकस करके लेना है। तो जितना आप मुरमुरे ले रहे हैं उतना ही आपको गुड़ लेना है और तिल और मूंगफली आप है जो बराबर मात्रा में ले सकते हो। अब हम यहाँ पे एक कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई में हम मूंगफली डाल के और धीमी आंच करके लगातार चलाते हुए मूंगफली को अच्छे से भून लेंगे। तो लगभग दो से तीन मिनट लगेंगे और धीमी आंच पे ही मूंगफली को अच्छे से भूनना है। अगर आपके पास पहले से ही मूंगफली भुनी हुई है तो फिर आपको भूनने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये मेरे पास कच्ची वाली मूंगफली है तो मैं इसे भून लेती हूँ। तो थोड़ी देर चलाने के बाद में इस तरीके से ये देख सकते हो छिलका बहुत ही आसानी से हट रहा है, मगर जैसे ही ये ठंडा होगा तो ये छिलका बहुत ही आसानी से हट जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इस मूंगफली को है जो अलग प्लेट में निकाल देंगे ठंडा होने के लिए। तो धीमी आंच पे आपको लगातार चलाते हुए मूंगफली को भूनना है, तो ये जलेगी भी नहीं और ऊपर है जो इसका छिलका आसानी से हट जाएगा। अब हम क्या करेंगे, उसी कढ़ाई में है जो ये तिल डाल देंगे और तिल को भी भून लेंगे। तो अच्छे से साफ़ करके तिल फेरी लीजिए और उसके बाद में आपको इस तरीके से लगातार चलाते हुए तिल को भी भून लेना है। तो तिल में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस एक से दो मिनट लगेंगे, अच्छे से ये चटक जाएंगे। धीमी आंच पे ही भूनना है, इस बात का खास ख्याल रखें। तो तिल को ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो इनमें कड़वापन आ जाएगा। तो बस तिल को भी हम एक प्लेट में निकाल देंगे। और अब बारी आती है मुरमुरा भूनने की। वैसे तो ये मुरमुरा अच्छे से भुने हुए होते हैं, मगर इनमें ना थोड़ा सा सीलापन होता है अगर हम मार्केट से लेकर आते हैं तो। तो आपको क्या करना है, कढ़ाई में डाल के इनको भी थोड़ी देर के लिए भून लेना है। तो ये एकदम कुरकुरे से और एकदम क्रिस्पी हो जाएंगे। तो चलिए इनको भी निकाल लेंगे। और मूंगफली जब अच्छे से ठंडी हो जाए तो इस तरीके से हाथों से मसलते हुए इसका छिलका हमें हटा लेना है। तो इस तरीके से आप हाथों से मसलोगे ना तो बहुत ही आसानी से इसका छिलका है जो हट जाएगा। तो चलिए इसका छिलका हम निकाल लेते हैं।
तो यहाँ पे ये देख सकते हो मूंगफली का छिलका मैंने अच्छे से हटा लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सी का जार लेंगे और मूंगफली को मिक्सी जार में डालकर इसको हम पीस लेंगे। तो एक बार मिक्सी को चलाएंगे फिर बंद करेंगे, इस तरीके से दो से तीन बार करेंगे तो मूंगफली अच्छे से पिस जाएगी। तो लगातार आपको मिक्सी जार को नहीं चलाना है, नहीं तो इसका है जो बटर बन जाएगा। तो अच्छे से बस इस तरीके से पीस कर एक बड़े से है जो बाउल में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे ये देख सकते हो इस तरीके से आपको दरदरा सा है इसे पीसना है, बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाना है और ना ही आपको ज़्यादा मोटा रखना है। और इधर हमने जो तिल भून के रखे हैं वो भी बहुत ही अच्छे से ठंडे हो गए। तो मुट्ठी भर तिल को हम अलग निकालेंगे। तो ये हम साबुत डालेंगे तो दिखने में बहुत ही मस्त दिखेंगे। तो बस थोड़े से तिल अलग निकाल कर बाकी तिल है जो मिक्सी जार में डालकर इनको भी हम पीस लेंगे। तो मूंगफली तिल जब अच्छे से ठंडे हो जाए ना तभी आपको इन्हें पीसना है। और इसी के साथ में ये मुरमुरे है ये भी डाल देंगे, इनको भी हम पीस लेंगे। तो एकदम अच्छे से इनको पीस लेंगे दरदरा सा। तो थोड़ा सा बस मिक्सी को चलाएंगे ना तो ये एकदम अच्छे से इस तरीके से पिस जाएगा। तो चलिए इसी बाउल में है जो डाल देंगे। और लड्डुओं को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए आधी कटोरी जितना हम यहाँ पे नारियल का बुरादा डालेंगे। अगर आपके पास नारियल का बुरादा नहीं है तो साबुत जो खोपरा होता है ना गोला, उसे छोटे छोटे पीस में कट करके मिक्सी जार में डाल के इसमें पीस के डाल दीजिए। और जो तिल बचा के रखे हैं वो भी डाल देंगे। फ्लेवर के लिए हरी इलायची का पाउडर डालेंगे। अगर नहीं डालना चाहती हो तो स्किप कर सकती हो हरी इलायची को, क्योंकि वैसे भी हमने यहाँ पे मूँगफली, तिल और नारियल डाला है तो इसका फ्लेवर भी काफ़ी अच्छा आएगा। तो बस एक बार आपको अच्छे से इसे मिक्स करके और रख लेना है। तो ये हमारा मिक्स बनकर तैयार हो गया। चलिए इसे रखते हैं साइड में। फिर से वही कढ़ाई हम ले लेंगे। इस कढ़ाई में हम दो चम्मच जितना पानी डालेंगे। तो ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि इसकी हमें चाशनी वगैरह नहीं बनानी है, सिर्फ गुड़ को मेल्ट करना है। तो अब जो हमने गुड़ कूट के रखा है वो हम यहाँ पे डाल देंगे। तो इसीलिए मैंने आपको पहले ही कहा था कि गुड़ को पहले से ही आप कद्दूकस करके या फिर छोटा-छोटा टुकड़ों में काट के लीजिए। तो बस इस तरीके से लगातार चलाते हुए बस गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए तो आपको चलाते रहना है ताकि ये जल्दी से मेल्ट हो जाए। बस एक उबाल आ जाए और मेल्ट हो जाए इस तरीके से। ये देख सकते हो बहुत सारे झाग आ गए। तो ज़्यादा गुड़ को नहीं पकाना है, सिर्फ गुड़ मेल्ट होने तक ही आपको इसे पकाना है। अब जो हमने मिक्स बना के रखा है वो सारा इसमें ऐड कर देंगे, अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो आपको गुड़ मेल्ट करते वक्त इस बात का ध्यान रखना है कि आंच को बिल्कुल ही धीमी ही रखना है। अगर आपने हाई फ्लेम पे इसे पकाया ना तो फिर गुड़ जल जाएगा और आपकी चाशनी कड़क हो जाएगी। और बस अच्छे से इसे मिक्स कर लिया। ये देख सकते हो मिक्स हो गया। तो चलिए अब हम इसे नीचे उतार लेंगे, इसे होने देते हैं थोड़ा हल्का सा ठंडा। बस ये छूने जैसा हो जाए इतना भर हमें इसे ठंडा करना है। हाथों के हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी लगाएंगे, तो घी लगाने की गलती बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो ये मिक्स है हाथों के बहुत ज़्यादा चिपकेगा। तो आपको क्या करना है, लड्डू बनाते वक्त थोड़ा सा हाथों के पानी लगा लेना है और बस इस तरीके से अच्छे से छोटे-छोटे लड्डू बना लेने हैं।
तो छोटे बड़े आप अपने हिसाब से बना सकते हो, मगर छोटे छोटे लड्डू दिखने में बहुत ही ज़्यादा मस्त दिखते हैं। थोड़े से ऊपर से हम पिस्ते की इस तरीके से गार्निश कर देंगे, थोड़ा सा इसे और घुमा देंगे हाथों में तो ये अच्छे से है जो इसमें सेट हो जाएंगे। तो बस इसी तरीके से बनाते जाएंगे और रखते जाएंगे। तो दोस्तों आपसे यहाँ पे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी रेसिपीज थोड़ी बहुत भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है उस पर क्लिक कर दीजिए और बेल आइकन का बटन है उसे ज़रूर से दबाएं ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं तो आप सबसे पहले देख पाएँ। तो मैं हमेशा आपके लिए नई नई रेसिपी लेकर आती रहती हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपने पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है तो तहे दिल से धन्यवाद आप सभी का। तो बस इसी तरीके से मैंने सारे लड्डू है जो यहाँ पे बना लिया है और इस तरीके से देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा ये टेम्पटिंग लग रहे हैं। और अगर आपको और भी मकर संक्रांति की रेसिपी देखनी है तो वीडियो के लास्ट में मैं आपको है जो स्क्रीन पे दे दूंगी, उन पे आप क्लिक करना और वो वीडियो आप ज़रूर से देखना, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। तो यहाँ पे ये देख सकते हो मस्त वाले ये हमारे मूंगफली तिल मुरमुरे गुड़ के लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। तो चलिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने। ये देखिए मुंह में रखते ही बस घुल जाने वाले हमारे लड्डू बन गए हैं। तो बड़ों से लेके बच्चों तक सभी इस लड्डू को आराम से खा सकते हैं। और इस तरीके से लड्डू तोड़ने के बाद में फिर से अगर आप इसे लड्डू बनाना चाहते हो तो ये आराम से बन जाएंगे, बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट होते हैं। और इन लड्डुओं को आप बना के पूरी सर्दी है जो आराम से खा सकते हो, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होते हैं। तो पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।